हेलो बच्चों, मैं आपकी सोशल साइंस के एजुकेटर निहारिका और आज हम Poverty As A Challenge का पार्ट टू लेके आए हैं। तो इसको फटाफट करते हैं और चैप्टर ये फिनिश हो जाएगा, फिर हम नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे, ठीक है। तो बिना वेट के स्टार्ट करते हैं, चलो। तो हाँ, शेड्यूल में थोड़ा सा चेंज हुआ है, मैं अब हफ्ते में तीन दिन आऊँगी, तीन दिन क्लासेस होंगी हमारी सोशल साइंस की। तो मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे को मेरी क्लासेस रहेंगी। तो सोशल साइंस पढ़ो, फटाफट सिलेबस कंप्लीट करो और रॉक करो। चलो हाँ, तो पिछले लेक्चर में हमने कॉजेज ऑफ पॉवर्टी तक देख लिया था। तो हम सबसे पहले क्या कंटेंट्स देखते हैं, क्योंकि आधा काम यहीं खत्म हो जाता है, ठीक है। तो आज हम करने वाले हैं एंटी पॉवर्टी मेजर्स और द चैलेंजेस अहेड, ठीक है। तो we will be reading about the measures, anti poverty measures, क्या मेजर्स लिए जा रहे हैं ताकि क्या हो सके, ताकि पॉवर्टी कम हो सके, क्योंकि पॉवर्टी बहुत बड़ा ईविल है यार, हमारी India में बहुत ज़्यादा पॉवर्टी, तो poverty is a big evil. तो पॉवर्टी खत्म करने के लिए बहुत सारे मेजर्स लिए जा रहे हैं और क्या चैलेंजेस हैं ये भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो anti poverty strategy of the government is based broadly on two plank. दो प्लैंक पे जो है पूरी गवर्नमेंट के जो मेजर्स हैं वो बेस्ड हैं। तो पहली चीज है the promotion of economic growth. पहला मेजर गवर्नमेंट क्या सोच रही है कि इकोनॉमिक ग्रोथ को प्रमोट करना चाहिए, कि लोग इनकम ज्यादा अर्न कर सके, लोगों की इनकम बढ़े, है ना। लोगों की इनकम बढ़ेगी तो क्या पॉवर्टी कम हो जाएगी, लोग अच्छे से रह पाएंगे, है ना। तो पहला प्लान क्या है, promotion of economic growth. Second plank है टारगेटेड एंटी पॉवर्टी प्रोग्राम्स। ऐसे प्रोग्राम्स लेके आए, ऐसे प्रोग्राम्स आए जिससे पॉवर्टी को हम टारगेट करें, उसको खत्म करने के लिए हम आगे बढ़े। तो पहला, पहले हम सबसे पहले प्रमोशन ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो पहला प्लैंक पढ़ते हैं। According to official poverty estimation, the growth rate jumped from the average of 3.5% a year in 1970s to about 6% during the 1980s and 1990s. With the help of high rate of growth, reduction of poverty is possible. इसमें ये लिखा है कि अगर ग्रोथ अच्छी होगी, अगर ग्रोथ अच्छी होगी तो पॉवर्टी जो है उसको खत्म किया जा सकता है, पॉवर्टी जो है खत्म किया जा सकता है। जो ग्रोथ रेट है वो 1970s में थी 3.5% और 1990s और 1980s में हो गई है 6%। तो ग्रोथ अगर अच्छी कर दें हम तो पॉवर्टी को हम खत्म कर सकते हैं। It shows a link between poverty reduction and economic growth. Therefore, promotion of economic growth helps to reduce poverty. अगर हम इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ाएंगे तो पॉवर्टी कम होगी, तो इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ाएंगे तो पॉवर्टी क्या होगी, कम होगी। हमेशा याद रखना, अगर इकोनॉमिक ग्रोथ अच्छी होगी तो पॉवर्टी क्या होगी, पॉवर्टी कम हो जाएगी। आगे सेकंड पॉइंट करने वाले, टारगेटेड एंटी पॉवर्टी Programs. ऐसे कौन से प्रोग्राम्स हैं जिसको हम टारगेट करके, वो प्रोग्राम्स लॉन्च करके हम पॉवर्टी को टारगेट कर सकते हैं, उसको इरेडिकेट कर सकते हैं, उसको हम खत्म कर सकते हैं। तो पहला प्रोग्राम क्या है भाई? पहला प्रोग्राम है NREGA, national rural employment guarantee act. NREGA, इसका भैया अपन को फुल फॉर्म याद रखना है, फुल फॉर्म इसका हमें याद रखना है। तो national rural employment guarantee act, NREGA, It was launched in September 2005 and it provides 100 days assured employment every year to every rural household in 200 districts. ये 2005 सितंबर में लॉन्च हुआ था। उसके बाद ये 100 दिन का अश्योर्ड एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करता है कि 100 दिन तो एम्प्लॉयमेंट मिलेगा ही मिलेगा हर साल, और हर रूरल हाउस होल्ड को 200 डिस्ट्रिक्ट्स, ऐसी 200 डिस्ट्रिक्ट्स में हर रूरल हाउस होल्ड को 100 दिन का एम्प्लॉयमेंट नरेगा के अंडर मिलेगा ही मिलेगा। Later the scheme will be extended to 600 districts. उसके बाद जो स्कीम है उसको 600 डिस्ट्रिक्ट्स में एक्सटेंड कर दिया जाएगा। पहले तो 200 डिस्ट्रिक्ट्स में ही तक था कि 200 डिस्ट्रिक्ट्स में ही होगा, उसके बाद 600 डिस्ट्रिक्ट्स तक ये जो प्रोग्राम है, जो स्कीम है, ये पहुँच जाएगी। 1/3 of the proposed jobs would be reserved for women, और वुमेन का यहाँ पर रिजर्वेशन होगा, 1/3 जो है जॉब्स वुमेन के लिए रहेंगी। In this act if an applicant is not provided employment within 15 days, अगर 15 दिन के अंदर किसी एप्लीकेंट को एम्प्लॉयमेंट नहीं मिली, then he she will be entitled to a daily unemployment allowance. उसको अलाउंस मिलेगा। अगर उसको 15 दिन के अंदर उसको सैलरी नहीं मिलती, मतलब उसको 15 दिन के अंदर एम्प्लॉयमेंट नहीं मिलती है, तो उसको अलाउंस दिया जाएगा। क्या दिया जाएगा? अलाउंस दिया जाएगा। The central government and state governments will also establish national employment guarantee funds. ये फंड्स एस्टैब्लिश करेंगी कौन? सेंट्रल गवर्नमेंट और state government, and state employment guarantee funds for implementation of the scheme. इस स्कीम को इंप्लीमेंट करने के लिए ये, ये जो है मेजर्स लिए गए थे। आगे बढ़ते हैं, आगे हम सेकंड प्रोग्राम के बारे में बात करेंगे, प्राइम मिनिस्टर रोजगार योजना, PMRY, प्राइम मिनिस्टर रोजगार योजना। इसमें क्या होता है? प्राइम मिनिस्टर रोजगार योजना वाज लॉन्च ऑन सेकेंड अक्टूबर 1993। इस दिन ये लॉन्च की गई थी। The objective of the programme was to create self employment. अब इस प्रोग्राम को क्यों बनाया गया है? क्यों बनाया गया है? तो टू क्रिएट सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, कि जो लोग हैं वो सेल्फ एम्प्लॉयड हो सके, to create self employment opportunities for educated unemployed youth in rural areas and small towns. Small towns और रूरल एरियाज में जो लोग हैं वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जो है वो क्रिएट कर सके। It also helped in setting up small business and industries, और इसकी मदद से छोटे-छोटे बिजनेस और इंडस्ट्रीज भी लगाई जा सकती हैं। इसने बहुत सारे छोटे बिजनेस को भी सपोर्ट किया है to establish small business and small industries. आगे बढ़ते हैं, अब है स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। ये थर्ड, ये क्या है? ये थर्ड प्रोग्राम है जो इसके अंदर आता है, टारगेटेड एंटी पॉवर्टी प्रोग्राम के अंदर, ठीक है। This programme was launched on 1 April 1999। इसको, इस प्रोग्राम को 1 अप्रैल 1999 में लॉन्च हुआ था। The objective of this program is to help rural people to organize themselves into self-help groups. अब ऑब्जेक्टिव क्या है, इसमें क्या होता है? रूरल पीपल को हेल्प करने के लिए बनाया गया ताकि वो खुद को एक सेल्फ हेल्प ग्रुप्स में वो कर सके, इकट्ठा कर सके, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स बना सके by the way of promoting enterprises. Enterprises को प्रमोट करके at village level, village level पे एंटरप्राइजेस को प्रमोट किया गया और लोगों को कहा कि आप सेल्फ हेल्प ग्रुप्स बनाओ और खुद का विकास करो, क्या करो, और अपने आप को हेल्प करो। रूरल पीपल को हेल्प करने के लिए ये बनाया गया था। This programme helps to exist poor families above the poverty line. Poverty line के ऊपर जो पुअर फैमिलीज हैं उनकी मदद ये प्रोग्राम करता है। In this program the government provide subsidy and bank credit to the rural people for generating the income. इस प्रोग्राम में जो गवर्नमेंट है वो सब्सिडी देती है, वो क्या देती है? सब्सिडी देती है और बैंक क्रेडिट देती है रूरल लोगों के लिए ताकि वो इनकम जनरेट कर सके। उनको थोड़े बहुत सब्सिडी देती है, उनको थोड़ी बहुत क्रेडिट देती है ताकि वो इनकम जो है जनरेट कर सके, इनकम बना सके। आगे रूरल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम, इसमें क्या होता है? This programme was launched in 1995, इस डेट को ये लॉन्च हुआ था। The target of this program is to provide 25 lakh new jobs to the rural and small towns persons under the 10th five-year plan. 10th five-year plan के अंडर क्या था कि प्रोग्राम का जो मेन टारगेट था ना, लॉन्च तो हुआ 1995 में, टारगेट जो था इसका ये था कि 25 लाख नई जॉब, 25 लाख न्यू जॉब रूरल और स्मॉल टाउन्स के लोगों को मिलनी चाहिए, ये इसका टारगेट था। प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना क्या है इसमें? This programme was launched in 2000, 2000 में लॉन्च हुआ था। The objective of this programme is to develop standard of living, लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अच्छा हो सके, डेवलप हो सके, किसका? रूरल पीपल का, रूरल लोगों का, जो रूरल एरियाज में लोग रह रहे हैं उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ाने के लिए, उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो है अच्छा हो सके, डेवलप हो सके, इस प्रोग्राम का ऑब्जेक्टिव था। By the way of focus in 5 critical areas, पाँच एरियाज में ध्यान देके, मतलब पाँच एरियाज पे फोकस करके लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ाने का इसका ऑब्जेक्टिव था। तो पाँच एरिया क्या है? प्राइमरी हेल्थ, तो हेल्थ अच्छी होगी तो ग्रोथ अच्छी होगी। प्राइमरी education, education अच्छी है, अपॉर्चुनिटीज है, ग्रोथ होगी। रूरल शेल्टर, अच्छे से आप रह सको। रूरल ड्रिंकिंग वाटर, पानी अच्छा हो। रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन, इलेक्ट्रिसिटी हो। ये पाँच एरियाज पे ध्यान देके यहाँ पे क्या था उनका मोटिव कि वो क्या कर सके, वो क्या कर सके, वो ग्रोथ कर सके, वो लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ा सके। आगे संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना, ठीक है, this programme was launched in September 2001। ये सितंबर 2001 में ये प्रोग्राम लॉन्च हुआ था। The employment assurance schemes and J G S Y would be merged with S G R I. ये एम्प्लॉयमेंट एश्योरेंस स्कीम और जो जे जी एस वाई है वो मर्ज हो जाएँगी किसके साथ? एस जी आर वाई के साथ, ठीक है। The aim of the programme is to provide wage employment and to create durable community, social and economic assets, ठीक है। तो प्रोग्राम कब लॉन्च हुआ था? ये सितंबर 2001 में। और इस, इस प्रोग्राम के साथ क्या हुआ है, जो एम्प्लॉयमेंट एश्योरेंस स्कीम्स हैं, जो और भी स्कीम्स हैं और जो जे जी एस वाई है वो मर्ज हो गई हैं। और जो एम है, जो एम बन गया है इस प्रो-, इस प्रोग्राम का, वो है कि वो वेज एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कर सके और एक ड्यूरेबल कम्युनिटी, सोशल और इकोनॉमिक एसेट्स जो हैं वो बना सकें, वो क्रिएट कर सकें। आगे अब हम कह पढ़ेंगे कि क्या चैलेंजेस हैं, क्या चैलेंजेस हमें देखने को मिल रहे हैं। Poverty reduction remains India's most compelling challenge despite the progress. Progress होने के बाद भी, India में इतनी प्रोग्रेस हो चुकी है, पर उसके बाद भी जो पॉवर्टी है ना बेटा, वो खत्म नहीं हो रही है, वो इरेडिकेट नहीं हो रही है। तो वो एक चैलेंज है, वो बहुत ज्यादा बड़ा एक चैलेंज है because of unequal distribution of income, increase in population etcetera. अब ये क्यों हो रहा है? अब भाई ग्रोथ तो हो रही है पर पॉवर्टी नहीं जा पा रही, तो क्यों? क्योंकि हमारी जो इनकम की डिस्ट्रीब्यूशन है वो बहुत अनइवन है, वो अनइक्वल है। कुछ लोगों को बहुत मिलती है, कुछ लोगों को मिल ही नहीं पाती है इनकम, पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है। इन सारी चीजों की वजह से क्या हो रहा है, पॉवर्टी रिडक्शन में प्रॉब्लम आ रही है, पॉवर्टी रिड्यूस नहीं हो पा रही है। The positive situation can be done by the way of higher economic growth, increasing stress on universal free elementary education, declining population growth, increasing empowerment of the women and the economically weaker sections of society, providing healthcare, education and job security. ये सारी चीजें करके हम पॉवर्टी को घटा सकते हैं, हम पॉजिटिव सिचुएशन क्रिएट कर सके हैं, सकते हैं कैसे कैसे करके, इकोनॉमिक ग्रोथ को बढ़ा के, फ्री एलिमेंट्री education पढ़ा के, पॉपुलेशन को कम करके, वुमेन को एम्पावर करके, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को एम्पावर करके, हेल्थ केयर फैसिलिटीज को देके, education को प्रोवाइड करके, जॉब सिक्योरिटी देके, ये सारी चीजें करके हम क्या कर सकते हैं, पॉवर्टी को कम कर सकते हैं। आगे पहला जो चैलेंज है, पहला जो चैलेंज है वो है अनएम्प्लॉयमेंट। वो है unemployment. Unemployment is a situation where a person have not job despite of he she be able to do the job. Unemployment एक ऐसी सिचुएशन है जहां पे लोग काम तो करना चाहते हैं और वो काम करने के लायक भी हैं, पर वो क्या, उनको जॉब नहीं मिल रही है, उनको काम नहीं मिल रहा है। और ये बहुत बड़ा कॉज है पॉवर्टी का। This is a big cause of what? Poverty. Unemployment is also a situation of being joblessness. Unemployment एक ऐसी सिचुएशन भी है जहां पे आप जॉबलेस हो। When people are in condition of without job and in situation of seeking job during recession. मतलब वहां पे आप जॉब ढूंढ रहे हो, ढूंढ रहे हो, ढूंढ रहे हो, पर आपको जॉब मिल ही नहीं रही, तो जॉबलेसनेस है, है ना, कि लोग काम करना चाहते हैं पर काम कर नहीं पा रहे, उनको जॉब मिल ही नहीं रही है। It is a sign of poverty where an individual is unemployed. ये एक पॉवर्टी का साइन है। अगर अनएम्प्लॉयमेंट रेट बहुत ज्यादा है तो पॉवर्टी भी ज्यादा होगी, जहां पे एक इंडिविजुअल जो है अनएम्प्लॉयड है। It is a loss of human resources to the nation and stigma to the society. अब बताओ, इतने सारे लोग हैं, इतने सारे ह्यूमन रिसोर्स हैं, कुछ पढ़े लिखे लोग हैं, बट जिस, जिस टाइप की जॉब्स वो करने के लायक हैं उनको वैसी जॉब्स नहीं मिल रही हैं, तो वो ह्यूमन रिसोर्स का वेस्टेज हो रहा है ना बेटा, ह्यूमन रिसोर्स वेस्ट हो रहा है, वो लोग उसका यूज नहीं कर पा रहे, नेशन का ह्यूमन रिसोर्स वेस्ट हो रहा है और ये सोसाइटी के ऊपर एक धब्बा है। तो ये इस चीज में बताया गया है। आगे अब सेकंड जो है चैलेंज वो है चाइल्ड लेबर। चाइल्ड लेबर मतलब जो बच्चे जो मजदूरी करते हैं वो देखते हैं। Child labour is a situation where a child is employed for earning money. Child labour एक ऐसी सिचुएशन है जहां पे चाइल्ड को काम करना पड़ता है कि वो पैसा कमा सके, ताकि पैसा कमा सके वो, which is mentally, physically and socially dangerous and harmful for the children. अब ये जो है ना, हम कहते हैं ना कि चाइल्ड लेबर नहीं, बंद करो उसको, अवॉइड करो चाइल्ड लेबर, पर बच्चे भी क्या करें, उनको पैसे कमाने के लिए बहुत कुछ करना पड़ता है, तो ये फिजिकली, मेंटली, सोशली डेंजरस है बच्चों के लिए, है ना। सोशली भी डेंजरस है, फिजिकली भी डेंजरस है, मेंटली भी डेंजरस है, और it is very harmful for children. Child labour is a basic problem of poverty, और चाइल्ड लेबर जो है एक बेसिक प्रॉब्लम है हमारी पॉवर्टी की। Because of doing work child can not be literate and he she is unable to make his और हर फ्यूचर। क्या होगा, अभी तो वो पैसे कमाने के लिए काम कर रहा है, पर काम करने की वजह से वो पढ़ नहीं पाता है चाइल्ड, वो इलिटरेट रह जाता है और अपना फ्यूचर सही नहीं कर पाता है। तो ये कॉज है पॉवर्टी का, पॉवर्टी का कॉज है।
The Child Labour Prohibition and Regulation Act 1986 defines a child as any person who has not completed his 14th year of age. मतलब ये बोला गया है चाइल्ड लेबर, एक ये प्रोहिबिशन एंड रेगुलेशन एक्ट आया था 1986 में, इन्होंने ये बोला है, इस एक्ट ने ये बोला है कि 14 साल से कम जो उम्र के बच्चे हैं दे आर प्रोहिबिटेड, उनको काम नहीं करने की वो है, मतलब चाइल्ड लेबर आप नहीं कर सकते, आप किसी को ज़बरदस्ती उन चाइल्ड से काम नहीं करा सकते। तो 14 साल की उम्र तक बच्चे को जो है एलिमेंट्री education मिलनी ही चाहिए, वो चाइल्ड लेबर नहीं बनना चाहिए। According to International Labour Organization, the term child labor is often defined as work that deprives children of their childhood, their potential and their dignity, and that is harmful to physical and mental development. कितनी अच्छी चीज़ बोली है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने, बोला है कि जो चाइल्ड लेबर है वो एक ऐसा काम है जिससे बच्चे से उसका बचपना छिन रहा है, उसकी डिग्निटी, उसकी पोटेंशियलिटी छिन रही है और वो फिजिकल और मेंटल डेवलपमेंट से दूर होता जा रहा है। बहुत अच्छी बात कही है। आगे थर्ड जो है, जो लास्ट जो है, जो चैलेंज है, that is illiteracy. Illiteracy, illiteracy is the condition where a person is unable to read and write. In India illiteracy is a major problem of poverty. एक ऐसी कंडीशन जहां पे कोई इंसान पढ़ लिख नहीं पाता है, वो कुछ कर नहीं पाता, मतलब आप इलिटरेट होके आज के टाइम पे ना, illiteracy is a very big evil, poverty is a very big evil and under it comes the illiteracy. और अगर आप इलिटरेट हो तो आपका development is very difficult, development is seriously very difficult. तो इलिटरेसी एक ऐसी कंडीशन है जहां पे पर्सन लिख और पढ़ नहीं पाता है, और India में इलिटरेसी बहुत बड़ा रीज़न है पॉवर्टी का। आप इलिटरेट रहते हो, आप पढ़ते नहीं हो, आप लेबरिंग में लग जाते हो, आपका फ्यूचर दाव पे लग जाता है, आपकी फ्यूचर जनरेशन्स दाव पे लग जाती हैं, ग्रोथ नहीं हो पाती है, डेवलपमेंट नहीं हो पाती है, और पॉवर्टी जो है वो वैसी की वैसी ही बनी रहती है। तो ये था हमारा लेक्चर, खत्म हो गया पॉवर्टी हमने चैप्टर, है ना, Poverty As A Challenge हमने चैप्टर खत्म कर लिया है। तो इस लेक्चर के आ, कोई भी लेक्चर के आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं तो आप हमारे scoreplus ऐप से वो नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। तो सोशल साइंस पढ़ो और रॉक करो। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। बाय बाय बच्चों।